नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Guruji world exam study platform में। This is Dheeraj Dwivedi from Guruji world. दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं ज्योग्राफी का जबरदस्त TOPIC जिसका नाम है EARTHQUAKES यानी भूकंप। इस वीडियो को हम इस तरीके से आगे आने वाले कुछ मिनट में आपके दिमाग में सेट करेंगे। पूरा वीडियो इमेजेस पर, फिगर पर डिपेंड रहेगा और चीज़ें बिल्कुल आसान रहेंगी। बहुत ही अच्छी तरीके से हमने लास्ट में एक टेस्ट पेपर यानी इंक्लूड करा है। हम कुछ क्वेश्चंस भी लास्ट में बहुविकल्पी करेंगे, लेकिन उसके पहले हमें डिटेल आना बहुत जरूरी है। हर बहन हर भाई इस चैप्टर को देखेगा और अच्छी तरीके से अपने नोट्स तैयार करते जाएगा। ना ही किताब की ना ही किसी वीडियो की आगे आने वाले समय में आपको जरूरत पड़ेगी। तो चैप्टर का नाम है भूकंप। हर चीज़ यहाँ पर विश्लेषण के तौर पर अगर देखा जाए सभी TOPIC हो रहे हैं और पूरे दिन आपके यहाँ पर टेस्ट भी चलते रहते हैं, सुबह ग्यारह से लेकर रात के ग्यारह बजे तक। चैनल को सब्सक्राइब कर लें। एक TOPIC पड़ेगा जिसका नाम है भूकंप। TOPIC का नाम है भूकंप और भूकंप के बारे में आपको परिभाषा नहीं पूछी जाती है। अच्छा, परिभाषा आप कहते हो कि सर परिभाषा क्या होती है, तो परिभाषा सिर्फ इतनी है कि ताप दाब इत्यादि के कारण प्लेटों का खिसकना या प्रकृति का ऐसा संहार जो कहीं ना कहीं ताप दाब के आदि के परिवर्तन से होता है, वही होता है भूकंप। अब एक और परिभाषा ले लेते हैं जो GEOGRAPHY में काफी प्रचलित है कि भूपटल में पृथ्वी की आंतरिक और बाह्य शक्तियों के प्रभाव के कारण उत्पन्न कंपन, जो कंपन होता है वही क्या है, वही EARTHQUAKES, वही आपका भूकंप कहलाता है। अब यहां से बहुत सारे क्वेश्चंस बनेंगे। जैसे अगर हम भूकंप को एक सिंपल देसी भाषा में समझें, ये माना कि एक आपका तालाब है और तालाब में अगर आप बीच में कंकड़ डालते हो और बीच में कंकड़ डालते हो तो फिर क्या होता है, आप कहते हो सर लहरें उत्पन्न हो जाती हैं गोल गोल, तो वही क्या होता है, वही एक कंपन टाइप का होता है पृथ्वी में जहां पर भी उत्पन्न होता है वहां से सर क्वेश्चन बहुत बनते हैं। अब जैसे क्वेश्चंस का सिलसिला जो स्टार्ट होता है, अब वो स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम पूरा डिटेल समझेंगे। हमने आपको इस वीडियो को बहुत अच्छी तरीके से फिगर वाइज में यहाँ पर किया है, ठीक है ना, और लास्ट में हमने बहुत अच्छे क्वेश्चंस भी लिए हैं, तो इसलिए परेशान नहीं होने की जरूरत है। तो अब हम चलते हैं इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस वीडियो में सबसे पहला पॉइंट ये पूछा जाता है कि बताओ कि भूकंप, भूकंप के अध्ययन को हम क्या कहते हैं। भूकंप के अध्ययन को हम सिस्मोलॉजी कहते हैं। सबसे पहला एक पॉइंट आता है सिस्मोलॉजी और एक आता है सिस्मोग्राफ। इन दोनों में फर्क आपको समझना है। भूकंप के अध्ययन को हम सिस्मोलॉजी कहते हैं, जबकि उसके मापन की अगर बात आए तो हम सिस्मोग्राफ से मापते हैं। अब दिमाग में यह भी आता होगा कि हमने रिएक्टर भी सर पढ़ा होगा, तो याद रखिएगा कि तीन चीजें आपको होती हैं। पहला होता है सिस्मोलॉजी, क्या होता है सर, सिस्मोलॉजी होता है। दूसरा पॉइंट होता है सिस्मोग्राफ, यानी क्या होता है सर, ग्राफ होता है। और तीसरा पॉइंट होता है आपका क्या होता है, रिएक्टर। तो रिएक्टर का अगर बात करें, सिस्मोलॉजी में भूकंप का अध्ययन किया जाता है, सिस्मोग्राफ में आपका उपकरण के द्वारा मापा जाता है, और रिएक्टर में भूकंप की तीव्रता, एक वर्ड आता है तीव्रता, भूकंप की तीव्रता का मापन हम किससे करते हैं, तो हम कहते हैं रिएक्टर पैमाने पर करते हैं। ठीक है, तीन वर्ड हो गए। एक और क्वेश्चन आता है कि दो प्लेटें हैं, भूकंप इनमें से किस तरीके का आता है? तो याद रखना है, भूकंप को हमेशा रूपांतरित प्लेटों से आता है। ये पॉइंट स्टार में लगा लेना। भूकंप किससे आता है? रूपांतरित प्लेटों से आता है, याद रखना, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ऊपर नीचे की बात होती है तभी यहां पर भूकंप आता है, रूपांतरित प्लेटें कहते हैं। दोनों एरो आप बना लेना अपनी कॉपी में। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट बनते हैं, दो क्वेश्चन और बहुत अच्छे से बनते हैं। हम लास्ट में क्वेश्चंस करेंगे बहुविकल्पी, पहले आप व्याख्या समझो कि पृथ्वी के आंतरिक भाग में उत्पन्न, अब देखो पृथ्वी का जो ये पृथ्वी है, पृथ्वी का जो पॉइंट होता है ना, ये वाला पृथ्वी के आंतरिक भाग की बात कर रहा है। आंतरिक भाग में जहां भूकंप उत्पन्न होता है उसको हम क्या कहते हैं? तो उसको हम कहते हैं भूकंप मूल। दो ही क्वेश्चन बनते हैं, एक तो ये कहता है कि सबसे ज्यादा सबसे पहले अनुभव कहां होता है, तो उसको हम क्या कहते हैं। एक ये होता है कि सबसे पहले उत्पन्न कहां होता है। दोनों में फर्क समझना, स्टार बना के दो पॉइंट लिख लेना कि अनुभव होने वाला और उत्पन्न होने वाला। तो अगर देखो हम जब भी बात करें कि भूकंप उत्पन्न कहां होता है, तो भूकंप हमेशा उत्पन्न होता है केंद्र में, जिसको हम कहते हैं सेस्मिक सेंटर या भूकंप मूल। अब बात आती है कि चलो ठीक है केंद्र में हो गया उत्पन्न, लेकिन पृथ्वी पर की बात करें तो पृथ्वी पर हमें अनुभव भी तो होगा कि मकान गिर गए, है ना, जान माल की हानि हो गई। तो यार सिंपल सी बात है कि भूकंप मूल के ऊपर स्थित, जो ऊपर स्थित है धरातल, अधिकेंद्र, जिसको इंग्लिश में एपिसेंटर कहा जाता है, अधिकेंद्र पर ही सबसे पहले भूकंप तरंगों के झटके महसूस किए जाते हैं। क्वेश्चन में फिर से रिपीट कर रहा हूं, भूकंप उत्पन्न कहां होता है? भूकंप मूल या सेस्मिक सेंटर में। भूकंप का अनुभव हम पृथ्वी के ऊपर कब करते हैं, उसको क्या कहते हैं? तो अधिकेंद्र कहते हैं, उसको एपिसेंटर कहते हैं, जब धरातल पर आ जाता है। ठीक है, क्लियर हो गया। इतने पॉइंट आपके क्लियर होने चाहिए। अब हम चीजों को सबसे पहले समझ लेते हैं। थोड़ा सा बोरियस भले ही लग सकता है, हम 15 सेकंड लेंगे और फिर चलेंगे। बहुत ही अच्छी तरीके से आपको फिगर से समझाने की कोशिश करेंगे, जहां से क्वेश्चन आता है कि भूकंप की तरंगों को पी एस एल में बांटा गया है, कहां कहां से क्वेश्चंस बनते हैं, यहीं से तो क्वेश्चन बनते हैं। अब देखो, मैंने आपसे कहा कि सिस्मोलॉजी भूकंप के अध्ययन को कहा जाता है। क्या सिस्मोलॉजी अध्ययन को कहा जाता है क्या? भाई भूकंप विज्ञान को कहा जाता है। सिस्मोग्राफ अगर बात करें तो भूकंप का मापक है, और रिएक्टर क्या है? भूकंप की तीव्रता का मापक है। ये तीन फर्क आप समझ गए। लेकिन एक और मापक चल रहा है आजकल, वो आजकल की वर्तमान में प्रेजेंट में ये मापन में नहीं है, लेकिन क्वेश्चन में आ सकता है कि मार्केली मापक क्या है, तो मार्केली मापक भी क्या है, भूकंप मापक का यहां पर यंत्र है। तो पहले भूकंप का मापन इससे होता था मार्केली मापक से, एक्चुअल में अब जो है ये शुद्धता का मापक नहीं है, तो इसलिए इसको क्या है बंद करके रखा है, लेकिन इंपॉर्टेंट है, यूज करा जाता है। मार्केली मापक से भूकंप की तीव्रता को भी मापा जाता है। पूछे कितनी श्रेणियों में इसको बांटा है, तो मापक होता है ना, उसको 12 श्रेणियों में बांटा है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है कि मार्केली मापक कितने में है और रिएक्टर मापक कितने में है। अब सुनो रिएक्टर की बात, रिएक्टर पैमाना प्रेजेंट टाइम में खूब अच्छी तरीके से अच्छी तरीके से यहां पर एक्यूरेट मापा जाता है भूकंप की तीव्रता को। तो ये क्या है, भूकंप की तीव्रता का मापक है।
आठ संख्या से पाँच संख्या तक अगर आता है तो कहते हैं कि ये बहुत बड़ा है, बड़ा भूकंप है, मतलब आठ तीव्रता का भूकंप होता है, कहते हैं पाँच तीव्रता का भूकंप होता है। अभी दो दिन पहले दो चार दो तीन का आया था दिल्ली में, है ना, तो वो कम का होता है। तो आठ से पाँच की बात करें, पाँच से आठ की बात करें, ये तीव्रता का भूकंप जो होता है बहुत ज़्यादा हानिकारक होता है, है ना। और सात संख्या या उससे अधिक भूकंप तीव्रता अत्यधिक भयानक होती है, याद रखिएगा, समझ रहे ना। मतलब सात के ऊपर की बात करें या आठ के ऊपर की बात करें तो भयानक होती है, कम होती है। अगर दो की बात करें या एक की बात करें तो बहुत नॉर्मल होता है। अब बात करते हैं, दो पॉइंट और जानते हैं भूकंप के कारण क्या हो सकते हैं। उसके बाद हम चलते हैं कि भूकंप की तरंगों से जो क्वेश्चंस बनते हैं टॉप ट्रेंडिंग, और लास्ट में करेंगे बहुविकल्पीय प्रश्न। भूकंप के कारण की बात करें तो कॉजेज ऑफ अर्थक्वेक की बात करें तो क्या है, ज्वालामुखी क्रिया हो सकती है, बैल्कोनेस यहाँ पर जो प्रॉब्लम होती है, जब भी हम कहते हैं तापदाब परिवर्तन होता है तो पृथ्वी का एकदम से फूटना और उसमें से आग निकलना, है ना, क्रेटर के द्वारा, और वहाँ से क्या होता है कि ये प्रॉब्लम हो जाती है EARTHQUAKES का। भ्रंशन एवं वलन की बात होती है जब हम पर्वत निर्माण की बात करते हैं, है ना। इंटरनल गैसेस की मात्रा में वृद्धि हो जाती है अगर पृथ्वी के आंतरिक जो है परत में या उनमें गैसेस की मात्रा अगर बढ़ी जाती है तो वो क्या होता है, वो कहीं ना कहीं एकदम से भाई अपना जगह तो ढूंढेंगी, और जगह ढूंढेंगी तो पृथ्वी की प्लेटों में हलचल होगा। अब बात कर रहे हैं सर प्रेशर, भाई वाटर का प्रेशर भी हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। भूपटल में संकुचन, संकुचन की स्थिति हो सकती है, सिकुड़ सकती हैं, बढ़ सकती हैं, है ना, भूपटल में। और लास्ट के तीन पॉइंट रहे कि पृथ्वी का परिभ्रमण, रोटेशन जो होता है, रोटेशन की बात कर रहा है, परिभ्रमण यानी अपने अक्ष पर ही घूमना पृथ्वी का, और साथ में सूर्य के चक्कर भी लगाती है जिसको हम परिक्रमण रेवोल्यूशन भी कहते हैं। मानवीय कारण भी हो सकते हैं, एटम बम विस्फोट करने से भी भूकंप आ जाता है, और प्लेट टेक्टोनिक प्लेट में टकराव, आपस में एक दूसरे से प्लेट अगर टकरा जाती हैं तो भी भूकंप आ जाता है, ठीक है, बहुत अच्छे। अब बात करते हैं जहां से क्वेश्चंस बनते हैं सही तरीके से फिगर से सही देखना आप, ठीक है। अब देखिएगा भूकंपीय तरंगों को कितने भागों में बांटा है, तो क्वेश्चन में यही पूछा जाता है कि कितने भागों में बांटा है, तो तीन भागों में बांटा है। क्वेश्चन में आपसे यह भी पूछा जाता है कि पी तरंगें कितने माध्यम से गुजरती हैं, एस तरंगें कितने माध्यम से गुजरती हैं, या इनको क्या कहा जाता है। धरातलीय तरंगों को दूसरे नाम से क्या जानते हैं, ये कहाँ कहाँ से गुजर सकती हैं, कितनी स्पीड होती है, तो ये समझिएगा। भूकंप तरंगों को सेस्मिक वेव्स को तीन भागों में बांटा गया है। पहला प्राथमिक वेव्स, इनको दूसरे नाम से पी वेव्स कहा जाता, पी, पी वेव्स कहा जाता है, पी तरंगे कहा जाता है, क्योंकि प्राइमरी जो है वेव्स का नाम होता है तो इसलिए इनको पी नाम दे दिया गया है ना, प्राथमिक मीन्स प्राइमरी। तो प्राथमिक या पी तरंगे क्या करती हैं हम ये जानते हैं। देखो सबसे पहले हमने आपको एक चित्र बनाया है और चित्र में मैंने ये आपको दिखाया है कि पी तरंगे अगर हम भूकंप की बात करें तो यहाँ से अगर उद्गम होगा तो हम यहाँ पर अनुभव करेंगे। तो पी तरंगे क्या होते हैं, धीरे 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 आगे बढ़ती हैं और धीरे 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 आगे बढ़ती हैं, है ना। हमने आपको कल पढ़ाया था कि पृथ्वी आंतरिक दशा में जो होता है वो कहीं ना कहीं लिक्विड मात्रा भी होती है। कोर की बात करी थी, क्रस्ट मेंटल कोर की जब हमने बात करी थी, वो आपको चैप्टर देखना पड़ेगा, है ना। तो पहले आप देख लिया, कोई बात नहीं, अगर नहीं देखा है तो भूकंप पढ़ लो, भूकंप बहुत आसान है।
प्राथमिक तरंगों से जो क्वेश्चन आता है वो कहता है प्राथमिक तरंगों को दूसरे नाम से पी तरंगों के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन में यह आता है कि प्राथमिक तरंगों की स्पीड क्या होती है, तो प्राथमिक तरंगों की स्पीड होती है आठ से चौदह किलोमीटर प्रति सेकंड, बहुत ज़्यादा है, समझो आठ से चौदह किलोमीटर, चौदह किलोमीटर का प्रति सेकेंड, समझ रहे हो ना, आठ किलोमीटर मिनिमम और मैक्सिमम चौदह किलोमीटर। इन्हें संपीड़नात्मक अथवा लंबात्मक तरंगे भी कहते हैं दूसरे नाम से। तीनों भूकंपीय लहरों में सर्वाधिक वेग, अगर क्वेश्चन में यह आए कि सर्वाधिक वेग, सर्वाधिक तेजी से आगे बढ़ने वाली तरंगें कौन सी हैं, तो वो है प्राइमरी वेव्स, जिनको प्राथमिक तरंगें कहते हैं, जिनको लंबात्मक तरंगें कहते हैं। कितनी होती है भैया स्पीड? आठ से चौदह किलोमीटर प्रति सेकेंड होती है। ये सिस्मोग्राफ स्टेशन पर सबसे पहले पहुंचती हैं, समझ रहे हो ना, ये सिस्मोग्राफ स्टेशन पर सबसे पहले पहुंचती हैं, ये बहुत ही ज़्यादा पार कर जाती है, सभी को पार कर जाती हैं। सभी को मतलब होता है कि पृथ्वी की अगर हम बात करें क्रस्ट मेंटल कोर, कहीं ना कहीं ठोस द्रव और गैस की बात होती है ना, तो पृथ्वी में ये तीनों परतों को पार कर जाती हैं, समझ रहे हो ना। ये अनुदैर्ध्य तरंगे हैं। अब क्वेश्चन में बहुत बार आता है कि अनुदैर्ध्य तरंगे किसे कहा जाता है, अनुप्रस्थ तरंगे किसे कहा जाता है। तो प्राथमिक जो तरंगे हैं, पी तरंगे हैं, वो हमारी भूकंपीय तरंगे कैसी हैं, अनुदैर्ध्य तरंगे हैं, जो सबसे तेजी से गति वाली तरंगों को माना जाता है। ठीक है, क्वेश्चन में कई बार आया है कि प्राइमर कौन सी निम्नलिखित में से कौन सी तरंगे, भूकंपीय तरंगे तीनों अवस्थाओं से ठोस द्रव गैस तीनों माध्यम से गुजर जाती हैं, तो वो हमारी प्राइमरी वेव्स हैं। ठोस द्रव और गैस तीनों माध्यम से गुजर जाती हैं। ठोस माध्यम में इनकी गति सर्वाधिक होती है। कुल मिलाकर ये पॉइंट आपको नहीं भूलना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। जो रेड कलर का इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो तीन पॉइंट ये याद रखने हैं। प्राइमरी वेव्स इसके आगे लिख लेना है, ठीक है ना। आपको नोट्स बनाते समय क्या करना होता है, आपको नोट्स जब बनाते हो तो आप ऐसे कर लिया करो, प्राइमरी वेव्स लिखो बीच में, और इधर की क्या विशेषता है, इसका क्या पॉइंट है, इसका क्या पॉइंट है, अपने नोट्स में इस तरीके के लिखा करो, ठीक है। अब सेकेंडरी वेव्स में देखिएगा, सेकेंडरी वेव्स में मैंने आपसे कल बोला था कि देखिएगा, मैंने आपको चित्र भी बता दिया है जिन, जिन बच्चों ने नहीं पढ़ा है। ऊपर वाली परत को पृथ्वी की क्रस्ट कहते हैं, बीच वाली मेंटल कहते हैं और नीचे वाली क्रोड कहते हैं। हम जिस पर है वो भूपर भूपर्पटी है, जिसको क्रस्ट कहते हैं, सौ किलोमीटर तक। बीच वाली अगर हम बात करें, देखिएगा ये जो आपका है ये लिक्विड भाग है, ये कोर का जो भाग होता है लिक्विड भाग होता है, ठीक है। सेकेंडरी वेव ध्यान दीजिएगा, सेकेंडरी वेव जो होती है पृथ्वी की भूकंप की अगर हम बात करें, भूकंप की अगर हम बात करें तो पहली तरंग कौन सी है, पी वेव है, पी पी वेव है, यानी प्राथमिक तरंग है, जो सबसे ज़्यादा तेजी से निकल जाती हैं और सबसे कम नुकसान करती हैं, ये भी याद रखना। और दूसरी तरंग कह रही है सेकेंडरी या एस वेव। एस वेव का मतलब होता है सेकेंडरी या द्वितीयक तरंगे भी लिख लेना ऑप्शंस में, और पीछे ब्रैकेट में द्वितीयक तरंगे भी लिख लेना। अब देखो पहले वाली तरंगों को पी वेव्स को अनुदैर्ध्य कहा था, अब इन्हें अनुप्रस्थ तरंगे या गौण तरंगे भी कहते हैं। यहाँ पर चित्र लग गया तो थोड़ा सा छुप गया है, तरंगे कहते हैं। आगे यहाँ पर लिखा है यह प्रकाश की तरंगों की भांति चलती हैं, जो प्रकाश अपनी लाइट की बात नहीं करता, प्रकाश की तरंगों की बात चलती हैं। अच्छा, ऊपर वाले में मैंने आपसे एक बात कही थी कि प्राइमरी तरंगों की गति कितनी होती है, तो आपने कहा आठ, आठ से चौदह किलोमीटर प्रति सेकंड होती है। इनकी गति कितनी होती है, चार से छह किलोमीटर प्रति सेकंड होती है। कितनी होती है सर? चार से छह किलोमीटर प्रति सेकंड होती है, कम हो जाती है थोड़ी।
अब बात आती है कि प्राइमरी वेव्स तीनों भागों से गुजरती थी, ठोस, द्रव और गैस। अब लेकिन पृथ्वी के ठोस माध्यम से कौन सी, अब क्वेश्चन में यह आया कि कौन सी भूकंपीय तरंगें निम्नलिखित में से ठोस माध्यम से ही गुजरती हैं, लिक्विड पार्ट से नहीं गुजरती हैं, तो वो है सेकेंडरी पार्ट्स, है ना। केवल ठोस माध्यम से गुजर, गुजरने वाली कौन सी है, वो है आपकी सेकेंडरी वेव्स, अनुप्रस्थ तरंगें। तरल माध्यम में ये लुप्त हो जाती हैं। बहुत बार क्वेश्चन आता है, इस क्वेश्चन को नजरअंदाज मत करना, बहुत ज़्यादा, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यही पूछा जाता है कि कौन सी निम्नलिखित में से तरंगें तरल माध्यम से नहीं गुजर पाती हैं, तो वो है सेकेंडरी वेव्स, या ठोस माध्यम से गुजर सकती हैं, वो है सेकेंडरी वेव्स। चूंकि ये पृथ्वी के क्रोड से होकर गुजर नहीं पाती हैं, अतः अनुमान लगाया जाता है कि पृथ्वी का क्रोड तरल है। क्यों तरल है? क्योंकि मैंने आपको बताया कि क्रोड की बात करी थी, तो ये आउटर क्रोड जो दिख रहा है ये देखो लिक्विड है, तरल है, है ना, मैंने आपको बताया। क्वेश्चन नंबर जो बनेंगे बहुत सारे क्वेश्चन तो मैं बाद में कराऊंगा, वो विकल्पी अभी कराऊंगा, मतलब इस वीडियो के बाद ही तुरंत, और लास्ट पॉइंट देख लेंगे, इसके तुरंत बाद ही यहाँ पर क्वेश्चंस का श्रृंखला चलेगा। हमने आपसे कहा कि पी वेव्स होती हैं वो तीनों तरंगों बाहर निकल जाती हैं, और एस वेव्स की बात करें तो वो मुड़ जाती हैं, यानी लिक्विड में नहीं जा पाती हैं, ठीक है ना, याद रखिएगा, तरल भाग में नहीं जा पाती हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर थ्री को कहा जाता है धरातलीय तरंगें। आपसे क्वेश्चन में यह पूछा जाता है कि सबसे विनाशकारी परत कौन सी है, तो सबसे बिना वो सबसे विनाशकारी जो है तरंग कौन सी है, सबसे विनाशकारी तरंग यही वाली तरंग है, जहां पर सबसे ज्यादा भूकंप हमारा तबाही करता है। सबसे कम की वह कौन कौन सी है, सबसे कम वाली है हमारी प्राइमरी, पहली वाली। सबसे ठोस माध्यम से में सबसे तेज चलने वाली प्राइमरी है, तरल भाग में न गुजरने वाली सेकेंडरी है, और सबसे तेजी से विनाश करने वाली धरातली है, जो लास्ट पढ़ रहे हैं, जिसको हम एल तरंग भी कहते हैं। एल तरंग को हम दूसरे फॉर्म में एक और लिख लेना, लव वेव्स भी कहते हैं, लव वेव्स, ठीक है ना, लव वेव्स भी कहते हैं, लव तरंग भी कहते हैं, ठीक है, बहुत अच्छे। अब देखो यहां पर बात करते हैं कि एल तरंगे भी कहा जाता है। अब विनाश क्यों होता है, इससे ये भी तो दिमाग में आता होगा आपके, इसलिए विनाश होता है। मैं कॉन्सेप्ट बताऊंगा आपको। देखो जो चीज पहले यहां पर एक आप देख लो पहले कि इनका वेग कितना होता है, तो समझने में आसान रहेगा। इनका वेग होता है तीन किलोमीटर प्रति सेकंड, तो बताओ सबसे कम वेग होता है। हमने प्राइमरी की बात करी थी अभी, तो प्राइमरी में आपने कहा था कि आठ से चौदह होता है, और जैसे ही हम आए ऊपर, हमने कहा ऊपर वाले में कितनी है, तो आपने कहा सेकेंडरी में अपने छः से छः, चार से छः किलोमीटर है, और जैसे ही हम तीसरी तरंग पे आए तो आपने कहा और घट गया, तीन किलोमीटर प्रति सेकेंड है। तो एक चीज़ बताना, अगर कोई चीज़ सटाक से अगर गुजर जाए तो बताओ कम नुकसान हो, नुकसान होगा या फिर ज़्यादा? तो आप कहोगे सर नुकसान तो बहुत ही कम होगा। अगर हम कोई भी चीज़ को यहाँ पर सरफेस पे रखें और सरफेस पे रखें, ऊपर ग्लास रखा है, नीचे कपड़ा रख दिया है और नीचे मेज है, उस कपड़े को फटाक से अगर खींच लें तो ग्लास हो सकता है ना गिरे और ग्लास एकदम से कपड़ा खिंच जाएगा और ग्लास क्या होता है वहीं पर वैसा ही रख जाएगा। लेकिन इसी कपड़े को अगर हम धीमे धीमे खींचें तो ग्लास हमारा कपड़े के साथ आ जाएगा नीचे ज़मीन पर। तो बस यही तो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको, यही समझाने की कोशिश कर कि यल तरंगें सबसे ज़्यादा नुकसान करती हैं। कैसे करेंगी? अब देखिए तीन किलोमीटर की बात करें तो तीन किलोमीटर में अगर हम धीमे धीमे गति आपकी जा रही है, धीमे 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 कोई कर रहा है, धीमे धीमे अगर जो है यहाँ पर लय में जा रहा है ना, तो वो क्या होगी, वो सारे पार्ट को, सारे मकानों को ध्वस्त करती चली जाएगी। और एकदम से अगर निकल जाए तो भाई हो सकता है कम प्रभाव पड़े, है ना। तो इनका वेग कितना होता है, तीन किलोमीटर प्रति सेकंड होता है, सबसे कम होता है। ये अत्यधिक प्रभावशाली तरंगें हैं एवं पूरी पृथ्वी के धरातल पर भ्रमण करती हैं, धीमे धीमे कर लेती हैं पूरा, और सभी को विनाशकारी के चपेट में ले लेती हैं। यह ठोस एवं तरल माध्यम से, दो माध्यम से गुजर सकती हैं। पहली वाली कहाँ से, तीनों माध्यम से गुजरती थी। दूसरी वाली कहाँ से, तरल से नहीं गुजरती थी। तीसरी वाली कहाँ से, केवल दो माध्यम से, ठोस एवं तरल माध्यम से। ये तरंगें सर्वाधिक विनाशकारी होती हैं। तो पॉइंट नंबर हमारा, हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि पी वेव्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा तेजी से और तीनों माध्यम से गुजरने वाली। एस वेव की बात करें तो दो माध्यम से नहीं, यहाँ पर एक माध्यम से बात करी थी, तरल माध्यम से नहीं गुजर पाती हैं। और एल वेव्स की बात करें धरातली जो सबसे ज़्यादा विनाशकारी हैं और दो माध्यम से ठोस और तरल से गुजर जाती हैं। ठीक है, सभी भूकंपीय तरंगों के वेग अधिक घनत्व वाले पदार्थों में से गुजरने पर बढ़ जाता है, सिंपल सी बात है, और कम घनत्व वाले पदार्थों में से गुजरने से घट जाता है। ये भी अच्छी तरीके से पॉइंट को आप याद रखना है। अब हम अच्छी तरीके से इस क्वेश्चंस को हम रिवाइज करके हम क्वेश्चंस पर चलते हैं और क्वेश्चंस को हम करेंगे, पूरे क्वेश्चंस दस होंगे, दस क्वेश्चंस का हम टेस्ट लगा लेते हैं और वीडियो को समाप्त करते हैं। ठीक है, कितना आया है आपको ये भी आपको पता चल जाएगा, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मिल जाएंगे। और अपने वीडियो में मुझे पूरी तरीके से आशा है कि आप वीडियो लिख रहे होंगे। अच्छा, वीडियो को लाइक जरूर कर देना, आपसे निवेदन रहेगा, है ना। जी हाँ, बहुत अच्छे। तो क्वेश्चंस की संख्या है पूरे दस। पहला क्वेश्चन कह रहा है प्रत्यास्थ पुनश्चलन सिद्धांत निम्नलिखित में से किसकी उत्पत्ति की व्याख्या करता है? प्रत्यास्थ पुनश्चलन सिद्धांत, बड़ा हिंदी कठिन होती है। जी हाँ, बहुत अच्छे। तो जब ज्वालामुखी, चक्रवात, भूकंप या भूकंप ज्वालामुखी। नेक्स्ट चैप्टर आपका बहुत ही अच्छा आएगा, ज्वालामुखी से लेकर ज्वारभाटा से लेकर हर को TOPIC को कराएंगे। हमारा मकसद वही होता है कि क्वेश्चंस को लास्ट में लेना। हमारा मकसद ये नहीं होता है कि TOPIC को पढ़ा दिया दूसरे दिन हम टेस्ट को लेकर आ रहे हैं। भाई टेस्ट तो हम एग्जाम के समय बहुत ही ज़्यादा करा लेंगे, दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन उस TOPIC के चुनिंदा क्वेश्चंस जो हैं वो उसी वीडियो में आने चाहिए। प्रत्यास्थ पुनश्चलन सिद्धांत जो होता है दोस्तों भूकंप से होता है। भूकंप के अध्ययन को कहते हैं सिस्मोलॉजी। मापने का यंत्र है सिस्मोग्राफ, तीव्रता को मापने का यंत्र है रिएक्टर, ठीक है ना, रिएक्टर। बहुत अच्छे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चंस कराने का तरीका ये होता है कि क्वेश्चंस को अगर हमने पढ़ाया नहीं है डिटेल में तो क्वेश्चंस में हम ऐसे कुछ क्वेश्चंस ले लेते हैं जो हमने यहाँ पर आपको वो भी छूटे ना। जैसे क्वेश्चन नंबर टू व्याख्या में नहीं था लेकिन यहाँ पर मिल गया। भूकंप की उत्पत्ति से संबंधित प्रत्यास्थ पुनश्चलन सिद्धांत का प्रतिपादन किया। अब देखो एक दिमाग में रखना कि प्रत्यास्थ पुनश्चलन सिद्धांत किससे संबंधित है, भूकंप से। पहला क्वेश्चन किया, लेकिन इसका प्रतिपादन किसने किया, होम्स ने, रीड ने, जॉली ने या डेली ने? भाई जॉली डेली हमें नहीं याद रखना है, रीड महोदय ने करा है। ऑप्शन नंबर बी के साथ चला जाएगा।
क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करेंगे, पृथ्वी की आंतरिक संरचना को विश्वसनीय जानकारी प्राप्त करने का सबसे प्रमुख स्रोत क्या है? पृथ्वी की आंतरिक संरचना, जो आंतरिक संरचना है, क्रस्ट मेंटल कोर की बात कर रहा है, है ना। तो यहाँ पर जानने का भाई यहीं से आपका भूकंप की बात होती है, तो भाई भूकंप विज्ञान होगा या तापमान, ज्वालामुखी, दबाव एवं घनत्व। तो सिंपल सी बात है, भूकंप विज्ञान यानी भू के भू, भू माने पृथ्वी होता है और कंपन मीन्स क्या होता है, कंपित करना। और ये सब कहाँ पर पॉसिबल है, ये सब पृथ्वी के अंदर। तो पृथ्वी के अंदर का मतलब है आंतरिक भाग में, ये सब उसी से रिलेट करेगा, ठीक है। Right answer option number A के साथ चला जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हमारा ये रहा क्वेश्चन नंबर फोर, जवाब दीजिएगा फटाफट। तो ऑप्शंस पढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर कह रहा अधिकेंद्र, भूकंप अधिकेंद्र, भूकंप केंद्र या इक्लोजाइट। तो भाई क्वेश्चंस कह रहा था कि भूगर्भ में जिस स्थान पर भूकंपीय तरंगों को उत्पन्न यानी उत्पत्ति होती है, मैंने आपसे कहा था फिगर में बताया था कि जहां पर हम अनुभव करते हैं और जहां पर उत्पत्ति होती है दोनों में अलग पॉइंट है। जहां पर उत्पत्ति होती है तो हम कहते हैं भूकंप केंद्र, क्या कहते हैं सर, भूकंप केंद्र कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। लेकिन यहीं पर अगर हमसे क्वेश्चन में ये पूछा होता कि जहां पर हमें अनुभव की बात होती है तो अनुभव के लिए हम एपी सेंटर लगाते, अधिकेंद्र लगाते, तो दोनों में फर्क समझ गए। हमसे कह रहा है उत्पन्न की बात, उत्पत्ति की बात, तो ऑप्शन नंबर सी के साथ चला जाएगा। बहुत अच्छे। Question number five, five number ये कह रहा है सर जी, कह रहा है भूकंप मूल फोकस वह स्थान होता है, भूकंप मूल फोकस वह स्थान होता है धरातल पर भूकंपी लहरों का सर्वप्रथम ज्ञान होता है, जहां से भूकंप की उत्पत्ति होती है, जहां से भूकंप की उत्पत्ति के पश्चात उसकी लहरें ठीक नीचे स्थित यात्रा करके पुनः वापस लौट आती हैं। भाई सिंपल सी बात है, हमने आपको कॉन्सेप्ट में ये पढ़ाया है कि भाई जहां भूकंप की उत्पत्ति होती है उसी को तो कहते हैं भूकंप मूल। जब अभी क्वेश्चन नंबर चार में किया, बिल्कुल सेम है, जहां पर उत्पन्न हो उसको हम मूल स्थान कहते हैं, तो हमें इससे ज्यादा क्या हमें डेफिनेशन की जरूरत पड़ गई, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, है ना। जी हाँ, क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करेंगे, सिक्स नंबर ये रहा, अधिकेंद्र एपिसेंटर भूकंप का एक बिंदु है जो संबंधित है पृथ्वी के अंदर भूकंप के उद्गम स्थान से, भूकंप उद्गम केंद्र के ऊपरी पृष्ठ भूपृष्ठीय बिंदु से, वह स्थान जहां भूकंप का अनुभव किया जाता है, भूपृष्ठ का वह बिंदु जहां पहला झटका अनुभव किया जाता है, पहला झटका, दूसरा झटका, तीसरा झटका, ये क्या है? तो हम सबसे पहले अगर हम बात करें ऑप्शन नंबर भूकंप उद्गम केंद्र के ऊपरी पृष्ठभूमि पर हम सबसे पहले क्या करते हैं, यहां पर ऑप्शन नंबर बी के साथ चला जाएगा। अब देखो ऑप्शन नंबर सी क्यों नहीं लिया गया है, वह स्थान जहां भूकंप का अनुभव किया जाता है। अब देखो भूकंप का अनुभव मशीनों के द्वारा भी तो हम कर सकते हैं ना, लेकिन एक वर्ड लग गया है, उसने सबसे पहले लगा दिया है भूपृष्ठीय। और हमने आपसे क्या कहा था फिगर में, हमने आपसे कहा कि जो पृष्ठ है जिस पर हम खड़े हैं, तो जब पृष्ठ ही नहीं होगा तो हम कैसे उसका अधिगम केंद्र की बात करें, उद्गम केंद्र के ऊपर, उद्गम केंद्र, उद्गम मूल केंद्र ये होता है, उद्गम होता है तो बीच में, लेकिन उसने साफ साफ कह दिया है उद्गम केंद्र के ऊपर पृष्ठभूमि बिंदु से, तो वही तो बता रहा है भैया मेरे, समझो इस चीज को, क्यों नहीं लिया है ना। जी हाँ, ऑप्शन नंबर चला जाएगा इसी के साथ। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात कर रहा है, पृथ्वी के सतह पर भूकंप के केंद्र से ठीक ऊपर बिंदु को क्या कहा जाता है? हमने फिर से बोला है, पृथ्वी के केंद्र से ठीक ऊपर, ठीक ऊपर क्या कहा जाता है? बच्चे कह रहे हैं सर इपी सेंटर कहा जाता है या अधिकेंद्र या उत्केंद्र कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बिल्कुल है। हम क्वेश्चंस को तोड़ रहे हैं, इतना तोड़ रहे हैं जिससे कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो। भूकंप में धरातलीय तरंगें होती हैं। भूकंप में हमने कहा पहली तरंगों को पी वेव्स कहते हैं, प्राइमरी, दूसरी तरंगों को यहाँ पर कहते हैं सेकेंडरी वेव्स, यानी आप यहाँ पर कहते हैं, तीसरी तरंगों को एल वेव्स कहते हैं, जिसको हम धरातलीय तरंगें कहते हैं। धरातलीय तरंगों को हमने कहा एल वेव्स नाम दिया था, तो एल वेव्स चली जाएंगी ऑप्शन नंबर बी के साथ, जो सबसे ज़्यादा विनाशकारी होती हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी भूकंपीय तरंगें सर्वाधिक क्षति पहुंचाती हैं? भूकंपीय तरंगें कौन सी सर्वाधिक क्षति पहुंचाती हैं? तो भैया ये बताओ, हमने आपसे कहा था सर्वाधिक क्षति जो पहुंचाती हैं पी वेव सबसे कम, क्या सर जी, सबसे कम प्राइमरी आठ से चौदह किलोमीटर और यहाँ पर प्रति सेकंड में चलती हैं। एस वेव की बात करें तो यहाँ पर जो है चार से छः किलोमीटर प्रति सेकंड, और एल वेव की बात करें जिसको हम धरातलीय कहते हैं, तो धरातलीय का मतलब होता है पृष्ठीय और दीर्घ पृष्ठीय, तो लगा देंगे आंसर भाई, सिंपल सी बात है, ये ऑप्शन हो नहीं सकते। पी वेव्स कहते हैं इनको, एस वेव्स कहते हैं। बच्चे हमारे सी और डी में, सी और डी में हमें भाई दिमाग भी तो लगाना होगा कि धरातलीय को, धरातल को हम पृष्ठ कहते हैं, तो दीर्घ पृष्ठीय हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करेंगे, किस देश में भूकंप से उत्पन्न विनाशकारी समुद्र तरंगों को सुनामी कहते हैं? Mexico, Japan, Britain, New Zealand. भाई सुनामी एक वर्ड है ना, वो जापान से लिया गया है, है ना, जापान से लिया गया है। अच्छा मुझे बस इतना बताओ, मुझे बस इतना बताओ कि सुनामी शब्द का पूरा वो क्या है? सुनामी, हाँ जी, सुनामी शब्द का मतलब क्या है? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, आपको कमेंट बॉक्स में करना है कि सुनामी शब्द का मतलब क्या है। तो देखिएगा, अगर हम बात करते हैं सर जी, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर चला जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ चला जाएगा। सुनामी का होता है सु और नामी से मिलकर बना हुआ है। यहाँ पर सु का अर्थ होता है समुद्र तट और नामी का अर्थ होता है लहरें, यानी समुद्र में जो लहरें उठती हैं वहाँ पर नामी की बात होती है, सुनामी की बात होती है। ऑप्शन नंबर बी के साथ चला जाएगा। दोस्तों पूरे वीडियो में आपसे ये नहीं कहा है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मेरे भाई और मेरी बहनें, याद रहिए रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर क्लासेस का सिलसिला ऑब्जेक्टिव टाइप से लेकर पूरे दिन पूरे रात क्लासेस का सिलसिला मिलता है, है ना। एक ही मकसद से गला फाड़ता हूँ, एक ही मकसद से फेफड़े फाड़ता हूँ कि आपका सिलेक्शन। वीडियो को अनलाइक करके बच्चे चले जाते हैं, पता नहीं क्या होता है, लेकिन जितने बच्चे देखते हैं उनका प्यार ही हमारे लिए काफ़ी है। जय हिंद, वंदे मातरम। आपका परिवार स्वस्थ रहे, मस्त रहे, आप जिंदाबाद रहें। आदाब, सत श्री अकाल, जय महाकाल। नेक्स्ट वीडियो थोड़ी ही देर में आपको नोटिफिकेशन गुरुजी वर्ल्ड के टेलीग्राम पर मिल जाएगी, इसलिए गुरुजी वर्ल्ड का टेलीग्राम जरूर जुड़ें। बहुत सारे हजारों बहनें, हजारों भाई वहाँ पर जुड़े हुए हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।